वंदे Purushottam. Shri Shri THAKUR ji के एक भक्त हुए S P R Shri Narayan Prasad ji. वो अपने जीवन में कैसे उनको श्री श्री THAKUR ji की दीक्षा मिली, इसी के संदर्भ में वो लिखते हैं, जो इस प्रकार है। इसका शीर्षक है श्री श्री THAKUR ji की दीक्षा। मैं अशांत था, परेशांत क्लांत था। जो अशांत रहता है उसे सुख कहाँ। भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, अशांतस्य कुतः सुखम। अतः मैं सुख से लाखों कोस दूर था। इसी चिंता के चलते अध्ययन में कभी-कभी बाधाएँ आ जाती थीं। मैं इसके निराकरण की खोज में था। चिंतन करने लगा, हो सकता है कि मैं कामिनी के लिए बेचैन हूँ। इसी बीच विवाह हुआ, फिर भी शांति नहीं। सोचने लगा, हो सकता है कांचन पाने के लिए मन छटपटा रहा हो। कृषि स्नातक हो गया, अच्छी नौकरी भी मिल गई, धन का अभाव नहीं था, फिर भी वही अवस्था। इसी बीच हमारी बदली दुमका में हो गई। वहां डंगाल पाड़ा मोहल्ले में भाड़े के मकान में रहने लगा। उसी मोहल्ले में श्री अरविंद बनर्जी नाम के एक अधिवक्ता थे। उनकी पत्नी दीप्ति थी। उनकी पुत्री से मेरी पत्नी की जान पहचान हुई और दोनों में काफी घनिष्ठता हो गई। एक दिन मेरी पत्नी ने कहा कि दीप्ति के यहाँ प्रत्येक शुक्रवार को श्री श्री THAKUR ji का नाम संकीर्तन एवं सत्संग होता है और प्रत्येक दिन सुबह में वे लोग जल एवं आहार ग्रहण करने के पूर्व कुछ अर्घ THAKUR ji को निवेदन करते हैं। इस बात को सुनने के बाद मुझे अरविंद बाबू से मिलने की उत्कंठा जगी। एक दिन उनसे मिलने का सुयोग मिला। आलाप आलोचना के क्रम में उन्होंने बतलाया कि श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र जी इस युग के Purushottam हैं। इनके पास सभी समस्याओं का समाधान है। बड़े से बड़े पंडित लोग भी इनके संपर्क में आकर इनके शरणापन्न हो जाते हैं। अनेक दुष्ट व्यक्तियों के जीवन में भी अमूल परिवर्तन हुआ है और अशांत व्यक्ति को शांति मिली है। शांति की बात सुनते ही मेरा मन THAKUR ji के दर्शन के लिए लालायित हो उठा। उनके प्रति भक्ति का जागरण हुआ। यह घटना उन्नीस सौ उनसठ की है। अरविंद बाबू के प्रति मेरे हृदय में श्रद्धा उत्पन्न हुई। वे मुझे पुत्रवत प्यार करने लगे। समय बीतता गया। हठात कृषि महाविद्यालय सबौर में एमएससी पढ़ने के लिए आदेश प्राप्त हुआ। इधर पढ़ने जाना है और उधर अरविंद बाबू से बिछुड़ने का भय है।
एक दिन जाने का समय आ ही गया। अरविंद बाबू पूरे परिवार के साथ मुझे विदा करने के लिए आए। वे बोले, you have magnanimous personality, you will stand up first in the university by the blessing of Param Dayal Shri Shri Thakur. उनके इस वाक्य ने मेरे भीतर आत्मविश्वास की सृष्टि की। मुझे लगा कि परम दयाल श्री श्री THAKUR ji की कृपा से हम विश्वविद्यालय में अवश्य प्रथम स्थान प्राप्त करेंगे। मैं प्रफुल्लित एवं उद्बुद्ध होकर पढ़ने लगा। सवेरे आकर मैंने कहना शुरू किया कि मैं श्री श्री THAKUR ji की कृपा से प्रथम स्थान प्राप्त करूँगा। इस बात को सुनकर अनेकों ने परिहास करना शुरू कर दिया। मैंने मन लगाकर पढ़ना शुरू किया। पुस्तकालय में जाकर विषय से संबंधित अनेक किताबों का अध्ययन कर नोट बनाना शुरू किया। एमएससी के प्रथम वर्ष की परीक्षा समाप्त हुई। परीक्षा फल निकलने वाला है। हमारे एक परिचित व्यक्ति भागलपुर विश्वविद्यालय के कार्यालय में पदस्थापित थे। उनसे जाकर मैं मिला और उनसे अपने परीक्षा फल के बारे में जानना चाहा। वे भीतर जाकर लौटे और बोले कि मिठाई खिलाइए, आप प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए हैं। मुझे ऐसी आशा थी कि प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हो सकूँगा। कृपया आप बतलाएँ कि हम प्रथम हुए हैं कि नहीं। वे पुनः भीतर गए और हँसते हुए बोले कि सचमुच में आप मेधावी हैं, आपको प्रथम स्थान ही मिला है। इस परीक्षा फल से मेरा उत्साह चौगुना हो गया और श्री श्री THAKUR ji के प्रति भक्ति गाढ़ी होकर प्रेम में परिणत होने लगी। मैंने विश्वविद्यालय के सभी विषयों के विद्यार्थियों से अधिक अंक लाने का दृढ़ संकल्प लिया और मेहनत भी मैंने बढ़ा दी। परम दयाल श्री श्री THAKUR ji की महती कृपा हुई कि सचमुच में मुझे विश्वविद्यालय में सबसे अधिक अंक मिला और मुझे तीन स्वर्ण पदक प्राप्त हुए। मेरे आनंद की सीमा नहीं रही। जब महाविद्यालय से जाना पड़ेगा, मैंने सोचा अगर देवघर में मेरी पदस्थापन हो जाती तो श्री श्री THAKUR ji का दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त होता। परंतु मेरे मंगल के लिए ही उनकी कृपा से मेरी पदस्थापना पिपरा कोठी पूर्वी चंपारण जिला में व्याख्याता के पद पर हुई। कुछ दिन रहने के बाद मैं एक दिन सचिवालय गया अपनी बदली के लिए। वहां जाने पर मालूम हुआ कि मेरी बदली समस्तीपुर हो गई है। मैंने अधिसूचना की एक प्रति ली और पिपरा कोठी चला आया। कुछ दिनों के बाद विरमित होकर समस्तीपुर में योगदान किया। एक दिन मेरा तीन वर्ष का पुत्र दो मंजिला की छत पर से सीढ़ी पर तेजी से लुढ़क गया। आवाज सुनकर मैं दौड़ा। देखता हूं कि श्री श्री THAKUR ji की कृपा से उसे कुछ नहीं हुआ, जबकि उसके मृत्यु होनी चाहिए थी और अंग भंग भी होना चाहिए था। इस घटना के बाद मुझे अनुभूति हुई कि दयाल ठाकुर सचमुच में दयाल हैं और प्रहलाद की तरह भक्तों को घोर आपदा विपदा एवं दुर्घटना से बचाते रहते हैं।
मुझे डॉक्टर रामविलास सिन्हा, वरीय पशु चिकित्सक से जान पहचान हुई। उनके साथ अनुमंडल पशुपालन पदाधिकारी के यहाँ गया। संध्या होने वाली थी। डॉक्टर सिन्हा ने कहा कि अब हम चलते हैं क्योंकि हमें सत्संग में भाग लेना है। हमने डॉक्टर सिन्हा से पूछा किनका सत्संग? इस पर उन्होंने कहा कि श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद जी का सत्संग। इस पर मैंने कहा कि क्या श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद जी के शिष्य यहाँ पर भी हैं? उन्होंने कहा हाँ यहाँ पर उनके अनेक शिष्य हैं। तब मैं भी उनके साथ सत्संग गया। सत्संग में अनेक लोगों से मुलाकात हुई। श्री श्री THAKUR ji के बारे में मैंने चर्चा सुनी। एक दो और सत्संग में भाग लेने के बाद हमने दीक्षा लेने के लिए इच्छा व्यक्त की। अचल देव बाबू मुझे दूसरे दिन सुबह स्थानीय ऋत्विक श्री शैलेश बनर्जी के यहाँ ले गए। उनके माध्यम से मैंने दीक्षा ग्रहण की। दीक्षा के उपरांत मेरे भीतर शांति का पदार्पण होने लगा। चेहरे पर एक अजीब आनंद का भाव दृष्टिगोचर होने लगा। मेरा जीवन सार्थक हो उठा। मैं देवघर जाकर अपने जीवन देवता का दर्शन करने के लिए बेचैन हो उठा। मौके की तलाश की। वह सुअवसर अंत में आ ही गया। समस्तीपुर के कुछ भक्तों के साथ मैं देवघर चला। सुबह में मैंने दयाल ठाकुर को भूमिष्ठ होकर प्रणाम किया और खड़े होकर अपलक दृष्टि से उन्हें निहारने लगा। मनमोहन के सामने मेरा मन मुग्ध हो गया और अनिर्वचनीय आनंद में गोता खाने लगा। तुलसीदास जी की यह पंक्ति, मम गुण ग्राम नाम रतगंत ममता मद मोह, ताकर सुख सोई जानई परानंद संदोह। मानो मेरे जीवन में चरितार्थ होने लगी, कल्पना की उड़ान होने लगी। मैं सोचने लगा, श्री श्री THAKUR ji हैं परम सत्ता और प्रत्येक सत्ता इनके निकट आकर परम तृप्ति और परम सुख उपभोग करना चाहती है। और जब तक यह नहीं होता है तब तक प्रत्येक सत्ता का मन अशांत, परेशान एवं क्लांत रहता है। मैंने अनुभव किया कि मेरा मन इन्हीं को पाने के लिए अशांत था। मेरी ही तरह इस धराधाम पर असंख्य मनुष्य उन्हें पाने के लिए छटपटा रहे होंगे। उनकी छटपटाहट को दूर करने के लिए प्रत्येक दीक्षित व्यक्ति का परम कर्तव्य हो जाता है कि उन लोगों को दीक्षा के माध्यम से व्यक्त करें और इसके लिए सबों को याजन मुखर होना पड़ेगा और प्रत्येक व्यक्ति के साथ सौहार्दपूर्ण व्यवहार कर दीक्षा लेने के लिए उद्बुद्ध करना होगा। यही तो पुण्य का काम है। श्री श्री ठाकुर ने कहा है, इष्ट लागी कर्म करा सेई तो होलो पुण्य भरा। अर्थात इष्ट के लिए जो कर्म किया जाता है वही तो पुण्य से भरा होता है। याजन एक महत्वपूर्ण इष्ट कर्म है और प्रभावकारी याजन के लिए यजन बहुत आवश्यक हो जाता है। श्री श्री ठाकुर की वाणी है, यजन छाड़ा याजन, दूध छाड़ा माखन, दुई एक समान। अर्थात यजन के बिना याजन मक्खन के बिना दूध के समान है और यजन एवं याजन को शक्ति देने के लिए इष्टवृत्ति मोटिव पावर का काम करती है।
अतः सबों को दीक्षा लेकर यजन, याजन एवं इष्टवृत्ति नियमित रूप से करते हुए अपने जीवन को शांत एवं उन्नत बनाना है और अन्य व्यक्तियों के जीवन को भी शांत एवं उन्नत बनाना है। अगर मुझे श्रद्धेय अरविंद दा, रामविलास दा, अचल देवदा एवं अन्य भक्तगण दयाल ठाकुर के बारे में नहीं बतलाते तो हम जीवन भर छटपटाते रहते और बहुत भाग्य से पाया हुआ मेरा मानव जीवन बर्बाद हो जाता। मैं उन सभी भक्तों का आजीवन ऋणी रहूँगा जिन लोगों ने मुझे दयाल ठाकुर के निकट पहुँचा दिया। सात्वती नवंबर 2002 से। जय गुरु।